मेरा उत्राखंड आपदा परभावी छेतर है यहां कभी भी भूकंफ हो सकता है भूसकलन हो सकता है अतिव रिष्टी हो सकती है और बादल भी फट सकता है इन आपदाओं को कोई रोग तो नहीं सकता लेकिन इनसे बचा जरूर जा सकता है और इसी तरह के परशिक्षन में ल इन किरामेर आपदा रक्षक लड़कियों को सरकारी आपात सेवाओं की जानकारी प्रात्मिक उपचार और अलग अलग तरह की घायलों को पहचान कर उन्हें अलग इस्टेक्चर में लाने ले जाने का परशिक्षन दिया जाता है हमारा चेतर आपदा संभावित चेतर है जिसमें भुकम जैसी घटना ही हो सकती है इसके लिए हम गाउवालों को भुकम से बचाओ की तरीकी सिखाते हैं इसमें हम रैपलिंग, क्लाइमिंग, जुमारिंग, रिवर क्रॉसिंग आग को कैसे बजाते हैं आग पर किस तरह कंट्रोल किया जाता है इस तरह की ट्रैनिंग सिखाते है मैंने पहले पर्सिक्शन ही लिया, SBA कैमपस में, दस दिन का, उसके बाद फिर दिसमबर में एडवांस पर्सिक्शन ही और उसके बाद फिर एक ग्रूप को इससे पहले में ट्रैनिंग दे चुकी हूँ बिकट पहाडों पर ट्रैसियों के सहारे उतने और चर्णे के पर्शिक्शन इन्हें दिये जाते हैं ताकि किसी भी इस्तिदी में ये घायलों को अस्पताल में पहुँचा सकें या सीखना काफी कठिन है पर पहाडों में प्राकृतिक आपदाओं की पीड़ा से उपजा जज़बा इन्हें या सीखने का होसला देता है आप कितने दिन से ये ट्रैनिंग ले रहे हैं? हम साथ दिन से ट्रैनिंग ले रहे हैं आपको इस ट्रेनिंग से क्या फाइदा हुआ इस ट्रेनिंग से हमें ये फाइदा हुआ कि इस से पहले पता नहीं था कि पहाड पे किस तरह से चलना है और बहुत जादा डर लगती थी आज हमारे अंदर आत्में बिश्वास है और हम किसी भी कठीन से कठीन कारे को आसानी से इस साल हमारे गाम बहुत बारिश हुई थी और किसी के खेत पहे गए थी और किसी के मकान के आगे से फिसल गया था वह मैं भी खुद धुबड़ा गई थी और गाउवाले भी और इस खोज और बचाच लेकर हमें बहुत कुछ शीख मिली इससे और खुद अपनी विश्रेक् के कुछ सिखाए हैं अब यह डरेंगी नहीं और आपदा से मुकाबला करेंगी मैं चाहती हूं कि हमारे उत्राखंड में अन्यगाओं में भी लड़कियों को आपदा से बचने के कुछ सिखाए जाएं इंडिया अनहर्ट के लिए गैर से इन उत्राखंड से मैं लक्ष्व दॉप नट्यार